तो और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। यार मैं हूं गौरव मुंद्रा, जो आपको पढ़ाता है एसपीओसी में और उसके साथ ही साथ इकोनॉमिक्स भी, है ना दोस्तों। अब यार बच्चा कह रहा सर क्या बात करो, आपने इकोनॉमिक्स स्टार्ट कर दिया। अरे यार कहाँ थे आप दोस्तों, आज लेसन नंबर टू चल रहा है, वो भी इकोनॉमिक्स का। आपने लेसन नंबर वन नहीं देखा, जाओ पहले उसको जाके देखो। और जो भी नए बच्चे हमारे चैनल पे पहली बार आए, मैं उसको बता दूं, हमें एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। अगर आप हमारे क्लास में मतलब ये वाले टॉपिक पे आप इंटरेस्टेड नहीं हो तो बाकी पूरा चैनल आपका है, आपको जो टॉपिक देखना उठा के देखो ना यार। हाँ बाकी अगर आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहो तो दोस्तों उसके लिए कमेंट सेक्शन तो आपके लिए बनाई है। साथ ही साथ हम हमें Instagram पे भी मैसेज कर सकते हो यहाँ पे, अगर आपका कोई सजेस्टेड टॉपिक हो तो, है ना, ठीक है। लेकिन दोस्तों अब मैं अपने पुराने बच्चों से बात करता हूँ जो मेरे से इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, है ना। क्या हाल चाल है वैसे तुम्हारे, एकदम मजा आ रहा है। इकोनॉमिक्स लेसन नंबर वन एकदम स्मूथली गया। लेकिन दोस्तों आज हम करने वाले हैं लेसन नंबर टू को स्टार्ट। लेकिन उससे पहले चार मंत्र, अरे लिखा नहीं मैंने क्योंकि मुझे पता है आपको पता है। बताओ चार मंत्र क्या था, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और फॉलो करना है। फॉलो किसको, ये मेरा Instagram आईडी है, मुझे और बाकी हमारे फैकल्टी टीचर्स को जो आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं, है ना। करोगे कि नहीं फॉलो वगैरह करोगे ना, बिल्कुल प्यार बांटना है एकदम। चलिए दोस्तों अब यहाँ पे ध्यान देते, आज हम दोस्तों सीखने वाले लेसन नंबर टू जिसका नाम है money. चलिए लेकिन ये लेसन पे बढ़ते हुए मैं पहले अपने बच्चों से पूछना चाहूंगा, आपका मेन मोटिव क्या है, मतलब आपको लाइफ में आगे जाके करना क्या है, मतलब आप पूरी मेहनत कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, अल्टीमेट गोल आपका क्या है। बच्चा कह रहा है सर, हाँ हाँ बोलिए। बच्चा कह रहा है सर मुझे तो बहुत सारे पैसे कमाने हैं। क्या बात है, वेरी गुड वेरी गुड। एक बच्चा कह रहा है सर मुझे एकदम सक्सेसफुल लाइफ जीनी है, ओके गुड गुड। लेकिन मैं उसे कहना चाहूंगा एक सक्सेसफुल लाइफ जीने के लिए आपको क्या लगेगा, एक मेन सोर्स जो है, मेन जरिया जो है वो क्या है। बच्चा कह रहा है सर पैसे, जिसे हम money कहते हैं, उसके बिना तो कुछ नहीं हो सकता, आपको भी पता है। हाँ वेरी गुड। लेकिन दोस्तों हाँ वैसे आपने सही जज किया, आज जो लेसन का नाम है वो money है, इसलिए मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ। लेकिन दोस्तों कभी आपने सोचा कि money का इन्वेंशन कब हुआ, या कभी आपने सोचा जो हमारे पूर्वज थे, जो हमारे एंशिएंट लोग थे ना, वो लोग कैसे काम करते थे, उनके पास भी money होता था क्या सर? तो आज ये लेसन हमें वो सिखाता है। अरे बहुत चिंदी सा लेसन है, मैं तो कहूंगा फ्री के मार्क्स है, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा भी है फ्री, चार से पांच मार्क्स ले लो। अब ये आपकी ड्यूटी है भाई साहब, यहाँ से अगर किसी बच्चे ने गलती करके आ गया, देख लो मैं उसको JR Tutorials का बच्चा नहीं कहूंगा फिर, क्योंकि ये एकदम आसान है यार, फ्री के मार्क्स है आपको ग्रैब करने। चलिए मैं आपको बताऊंगा कौन सा क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, और वैसे इसमें खैर कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है, और ये इतना, इतना सिंपल है ना, आप सोचोगे भाई साहब ऐसे चैप्टर हो तो मजा आएगा। ठीक है चलिए पहले स्टार्ट करते हैं अपन। तो चलिए दोस्तों हम समझते हैं कि money जो कंसेप्ट है ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराने जमाने से आया है। लेकिन दोस्तों money के आने से पहले भी एक सिस्टम हुआ करता था जिसे कहते थे दोस्तों क्या कहते हैं बताओ मेरे साथ बोलो, बार्टर सिस्टम। क्या कहते हैं? Barter system. Sir barter system यानी कि क्या, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, exchange of goods for goods. मतलब कि अगर मुझे ना क्या चाहिए, मुझे ये पेन चाहिए।
मुझे ये पेन चाहिए, मैं आपके पास गया, आपके पास पेन था, बोला यार प्लीज़ मुझे पेन दे दो ना यार। आपने बोला मैं पेन तभी दूंगा जब तू मुझे एक लीटर दूध देगा, एक लीटर मिल्क देगा, ठीक है, समझ रहे हो कंसेप्ट, समझ रहे हो? मतलब आप मेरे को ना बदले में पैसे चार्ज नहीं कर रहे हो। आज हम क्या करते हैं, आज हम पैसे चार्ज करते हैं। आप अपने नीचे शॉप के पास जाते हो, अंकल दो लीटर दूध देना, अंकल ने आपको दो लीटर उठा के दे दिए। आप अंकल को ये बोलोगे क्या, अंकल आपने दो लीटर दूध दिया था ना, ये लो एक पेप्सी की बोतल पकड़ो। अंकल वहां से ही आपको बजाएगा, नहीं ना, अंकल क्या मांगेगा आपसे, आपसे पैसे मांगेगा। खैर ये जो पैसे हैं ये तो अब इन्वेंट हो चुका है, लेकिन आज से कुछ बहुत साल पहले जब बार्टर सिस्टम चला करता था तब तो दोस्तों मनी का कंसेप्ट नहीं होता था, तब गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज होते थे, है ना। बहुत टाइम तक ये सिस्टम चला गया है, बहुत टाइम तक लोगों ने इसको फॉलो किया है, इसलिए इसको कहते हैं दोस्तों बार्टर सिस्टम। यहाँ पे गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज किए जाते हैं। कोई दिक्कत आई? ठीक है, समझा ना सर, ऐसा कोई दिक्कत है। लेकिन दोस्तों अब तुमने कभी सोचा ये बार्टर सिस्टम का जो कंसेप्ट है, ये जो कंसेप्ट हम यहाँ पे देखिए, ये कंसेप्ट को बंद क्यों कर दिया गया, ये आज भी हम इसे फॉलो क्यों नहीं करते सर? तो उसकी कुछ ऐसी डिफिकल्टी थी, डिफिकल्टीज थी जिसके बारे में हम सीखेंगे। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। वैसे ये खैर ये लेसन में सारे क्वेश्चन आ सकते हैं और ये बहुत सिंपल है। आओ ध्यान देते, एक एक फटाक से समझते और फ्री के मार्क्स ग्रैब करते। पहला दोस्तों problem of double coincidence of want. Sir मतलब क्या, कुछ नहीं समझा सर। आओ इसको एग्जांपल के थ्रू समझते। जैसे ए हैज अ क्लोथ, इसके पास कपड़ा है, है ना, इसके पास कपड़ा है और इसको चाहिए राइस। ये कहता है सुनो ना, आप कैमरा वाले हो ना, सुनो मेरे पास कपड़ा है, आपके पास जो राइस है ना प्लीज मुझे दे दो ना, बदले में आप मेरा कपड़ा ले लो, बदले में लेकिन मुझे राइस देना प्लीज प्लीज भैया प्लीज। अब यहाँ पे लेकिन आप जो हो ना, आप क्या कहते हो, आपके पास राइस तो है, मेरे को क्या चाहिए था आपसे, मेरे को राइस चाहिए था, आपके पास है राइस? बिल्कुल है। तो क्या हम एक ट्रांजेक्शन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन आप जो हो ना बोलते हो मैं राइस तो है मेरे पास, मैं तेरे को देना नहीं चाहता क्योंकि बदले में मुझे कपड़ा मिलेगा। यार कपड़े का क्या करूं, कपड़े तो बहुत सारे मेरे पास, कुछ और तेरे पास देने को है तो बात कर, वरना मैं तेरे को ये राइस नहीं दे रहा। तो दोस्तों देखिए प्रॉब्लम ऑफ डबल कोइंसिडेंस, मतलब जो मुझे चाहिए ना वो तुझे नहीं चाहिए, ऐसा हो सकता है। या एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करो, खुद को समझाओ। देखो A has a cloth and he wants a rice, उसके पास कपड़ा है लेकिन उसको बदले में राइस चाहिए, और तुम्हारे एक्सचेंज में, और तुम्हारे पास ना राइस है पर तुम नहीं दे रहे हो। पता है क्यों? क्योंकि तुम्हें मैं बदले में क्या दूंगा, मैं तुम्हें बदले में कपड़ा दूंगा। अब तुम्हें कपड़ा नहीं चाहिए तो क्या तुम जबरदस्ती राइस दोगे? नहीं ना। तो बस ये, तो ये बहुत बड़ी डिफिकल्टी थी, ये इसका फर्स्ट पॉइंट है डिफिकल्टी। अगर एग्जाम में आता आपको ये एग्जाम्पल तो लिख के आना ही है, ठीक है। चलिए उसके बाद चलते हैं सेकंड पॉइंट पे। आसान था ना, कुछ साइज में दिक्कत आई, lack of common measure of value. यहाँ पे ध्यान दीजिए, जैसे मैं आपके पास आया, मैं आपके पास, मेरे पास क्या था दोस्तों, मेरे पास था ना दो लीटर ऑफ मिल्क। मैंने आपको बोला ये लो भैया दो लीटर ऑफ मिल्क, आपके बदले में ना वो वो आपके पास देखो क्या है, आप बोलते हो क्या है मेरे पास, आप कहते हो मेरे पास तो ये है दो केजी राइस। अब मुझे एक बात बताओ, क्या दो लीटर मिल्क हम दो लीटर केजी, क्या कह रहा हूं मैं, लीटर और केजी को हम कंपेयर कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते ना, दोनों की जो वैल्यू है, जो यूनिट, वो अलग है।
तो मुझे एक बात बताओ, lack of common measure of value, जो मिल्क दे रहा है उसके दिमाग में सेकंड थॉट नहीं आएगा क्या, यार मैं तो इसको दूध ज़्यादा दे रहा हूँ, इसको मिल्क ज़्यादा दे रहा हूँ, ये तो राइस सिर्फ दो के जी दे रहा है, दो लीटर मिल्क तो यार बहुत ज़्यादा होता है, पर दो के जी राइस तो सिर्फ इतना सा ही है। इनके दिमाग में कुछ ऐसे थॉट्स आते थे। तो ये चक्कर में ना दोस्तों बार्टर सिस्टम की ये एक और डिफिकल्टी थी, और यही सब डिफिकल्टी की वजह से आज बार्टर सिस्टम हमें देखने को नहीं मिलता है। ये हम सीख रहे हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, what do you mean by barter system and explain it difficulties for four marks. आपको बार्टर सिस्टम क्या होता है, exchange of goods and service नहीं, exchange of goods for goods. ध्यान रखो क्या कह रहा हूं मैं, बार्टर का मतलब सिर्फ गुड्स के बदले गुड्स और कुछ नहीं भाई साहब, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, गुड्स के बदले गुड्स। बार्टर सिस्टम पर डायरेक्ट डेफिनेशन का क्वेश्चन। उसके बाद डिफिकल्टीज, डिफिकल्टीज में अब तक हमने दो समझे। चलिए फटाफट से अगले पे जाते हैं, difficulties in storage of goods. देखिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, गुड्स में आपको भी पता है एक तो आता है ड्यूरेबल गुड्स, एक आता है पेरिशेबल गुड्स। ड्यूरेबल गुड्स यानी कि दोस्तों ऐसे गुड्स जो ना अगर एक एक बार आपने रख दिया ना तो वो लंबे समय तक चलता है, बिल्कुल भी खराब नहीं होता है, उसकी जो क्वालिटी होती है वो वैसे की वैसे ही होती है। लेकिन दोस्तों एक होते हैं पेरिशेबल गुड्स। पेरिशेबल गुड्स यानी कि क्या दोस्तों, आप सोचोगे ना सर पहली बार नाम सुना है। पेरिशेबल गुड्स यानी कि दोस्तों ऐसे जो अपने नेचर में ना बहुत ही मतलब ऐसे जल्दी से खराब हो सकते हैं वैसे वाले गुड्स है। बच्चा कह रहा सर एग्जाम्पल दो ना, अरे जैसे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, उसके बाद हमारा मिल्क, आपको पता है जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए इनकी लॉन्ग टर्म वाली लाइफ शेल तो नहीं होती ना, जैसे फिश हो गई, ये अगर आप कुछ टाइम बाद इसको अच्छे से स्टोर करके नहीं रखोगे तो ये खराब हो जाती है। अब सोचो ना यार, बार्टर सिस्टम में आप गए फिश लेके, है ना, फिश की हेल्थ लाइफ बहुत कम थी उस फिश की, या चलिए आप मिल्क लेके चले गए। अब आप मुझे एक बात बताइए, क्या आप मिल्क जो है ना दोस्तों एक एक महीने तक स्टोर कर सकते हो क्या, या उससे भी ज्यादा दो तीन महीने तक आप स्टोर कर सकते हो क्या? नहीं। तो बस यहाँ पे ही दोस्तों आ गई difficulty in storage of goods. अब लोगों के पास ना मिल्क स्टोर करने के लिए बहुत ऐसे फैसिलिटी नहीं होती थी वो टाइम पे, हम आज से कितने साल पुराने वाली बात कर रहे हैं ना दोस्तों, तो वहाँ पे डिफिकल्टी तो होगी स्टोर करने की गुड्स को। तो ये था इसका थर्ड पॉइंट। अब चलते फोर्थ पॉइंट पे, तो वो है दोस्तों इनविजिबिलिटी ऑफ सर्टन गुड्स। अब देखिए, inconvenient to divide animals, eggs, fruits. समझिए समझिए समझिए, इसको एग्जांपल से समझेंगे। मैं आपके पास आया, आपकी एक शॉप है, आप कपड़ा बेचते हो, है ना, आप क्लोथ्स बेचते हो, ब्लेजर अच्छा खासा, सोचो वो जमाने में आप ब्लेजर बेचते थे, ठीक है, लेकिन अब मेरे पास पैसे तो है नहीं देने को, मैं ना आपके पास ना एनिमल लेके आ गया, या फिर ना मेरे पास दस अंडे थे, हाँ मैं आपके पास दस अंडे लेके आ गया, हाँ हाँ मुझे ब्लेजर चाहिए आपका, हाँ हाँ बहुत बढ़िया यार, ब्लैक कलर क्या सूट कर रहा है मेरे पे, आपने मेरे को ब्लेजर दे दिया, फिर फ्री में तो दोगे नहीं, बोले लाओ भाई पेमेंट दो। पेमेंट में मैं आपको बोलता हूँ सुनो ना अंकल, अंकल किसको बोला, अरे भैया भैया सुनो ना, ये दस एग है, दस एग ले लो और बदले में मुझे ब्लेजर दे दो, है ना। अब वो सोचेगा क्या, अब जो सेलर है, सेलर आप, आपके दिमाग में आएगा ना यार मैं ब्लेजर तो इतना मतलब अच्छा खासा दे रहा हूँ, इसके तो मुझे और गुड्स मिल सकते हैं, दस अंडों से मेरा क्या होगा।
आपके दिमाग में ये वाला ख्याल तो आएगा ही बिल्कुल, है ना। तो बस यही एक डिफिकल्टी थी, इसे कहते हैं इनविजिबिलिटी ऑफ सर्टन गुड्स। अब आप मुझे ऐसा थोड़ी ना बोलोगे, मैं आपके सामने ना बहुत बड़ी फिश लेके आ गया, भाई साहब मेरे हाइट से भी बड़ी फिश, मैं आपको बोला मैं आपको ये दूंगा, आप बदले में मुझे कपड़े दे दो। अब मैं आपको ये बोलूंगा क्या मैं आपकी पूरी फिश नहीं दूंगा भाई, मैं आपको इसका आधा दूंगा। हम ऐसे हम ऐसे डिस्कशन या ऐसे आर्ग्यूमेंट तो नहीं कर सकते ना जब मैं गुड्स खरीदने जा रहा हूँ। ये थी इसकी चौथी डिफिकल्टी। आसान है, लिख सकते हो यार, इजी मार्क्स आएंगे इसमें, टेंशन ना लो। Problem of making deferred payment. देखो यार दोस्तों, डेफर्ड पेमेंट का यानी कि ईएमआई सिस्टम। आप ईएमआई लेते हो, काफी लोग आपके मॉम डैड लिए होंगे, कोई बात नहीं, अच्छी बात है। ईएमआई यानी यानी कि दोस्तों आपने ना एक साथ सारी पेमेंट नहीं करी, आपने उन्हें कहा कि हम आपको फ्यूचर में एक एक महीने में, एक एक साल में, उतने टाइम पीरियड के बाद आपको पेमेंट करेंगे, उसे कहते हैं दोस्तों डिफर्ड पेमेंट। अब आप मुझे बताओ, बार्टर सिस्टम में बार्टर सिस्टम में डिफर्ड पेमेंट हो सकता था क्या? जैसे आप आए एक बार, हाँ मुझे दो लीटर दूध चाहिए, बदले में ना मैं तेरे को आज एक किलो राइस देता हूँ, और जब ना मैं अगले साल या अगले महीने जब बारिश होगी मैं बहुत सारा कल्टीवेशन करूंगा राइस का, और राइस आई राइस आई तो मैं आपको दूंगा। अब आप सोचोगे ना यार क्या पता खराब राइस ला के दे दे, क्या पता एक महीने बाद अच्छी राइस ना दे, क्या पता दे ही नहीं भाग जाए। तो देखा दोस्तों ये डिफिकल्टी थी एक बार्टर सिस्टम में, और उसी के साथ एक बार्टर सिस्टम को हम भूल चुके हैं, मतलब अब तो है ही नहीं यार, अब चलता है क्या बार्टर सिस्टम, अभी कोई कर रहा है कि नहीं बार्टर सिस्टम? देखो दोस्तों वो चीज़ अलग है, आप अपने दोस्त के बीच में आते हो, यार तेरी बाइक अच्छी है, मेरी बाइक तुझे अच्छी लगती है ना, एक काम करते हैं अपन एक्सचेंज कर लेते हैं। वो आपने बार्टर सिस्टम तो किया, लेकिन अब वो ऐसा हमें ज़्यादातर देखने को मिलता नहीं है। लाइक पूरे दुनिया में ना कोई हार्डली वन परसेंट लोग ही वैसा कुछ बार्टर सिस्टम फॉलो करते होंगे जब दोनों की म्यूचुअल कंसेंट हो, है ना। ठीक है, चलिए चलते हैं दोस्तों। अब हमने बार्टर सिस्टम को समझा, हमने ये समझा कि पुराने ज़माने में गुड्स कैसे परचेस बाई एंड सेल होते थे, उस क्योंकि उस टाइम तो money का कंसेप्ट ही नहीं था ना, है ना। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे लोगों को रियलाइज हुआ कि यार बार्टर सिस्टम ना यार ये अच्छा सिस्टम नहीं है, हमें कुछ ऐसा लाना होगा, हमें कुछ ऐसा लाना होगा सो that हम गुड्स एंड सर्विसेज अच्छे से बाई एंड सेल कर सके। तो बस आपको पता होगा दोस्तों, जो पुराने ज़माने के किंग्स होते थे, है ना, जो किंगडम होती थी, बड़े बड़े हमारे देश में इतने बड़े बड़े राजा रह चुके हैं, वो लोग क्या करते हैं ना दोस्तों, वो लोग खुद का कॉइन बनाते थे। अब उन्होंने खुद का कॉइन बना लिया, अब ये होता था उस राज्य का money, money की कंसेप्ट यहाँ से आया। अब इसी के साथ दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ money, मतलब कि money के कितने तरह के प्रकार होते हैं, money अब तक कितने तरीके से हमारे नेशन में देखा गया है। आओ सीखते हैं, फ्री के मार्क्स से क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, चार मार्क का बनेगा, मिनिमम चार से पांच लिख के आने हैं आपको हेड पॉइंट्स, और उसको एक्सप्लेन भी करना है। टोटल इसमें शायद ना एट है और सारे के सारे ईजी है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एटलीस्ट सिक्स लिख के आना, तो आपको फोर में से ना थ्री तो मिलेंगे ही मिलेंगे, पक्के मिलेंगे। इकोनॉमिक्स में थोड़े मार्क्स कटते हैं, मैं ये सजेस्ट करूंगा चार ना पूरे आठ के आठ पॉइंट लिख के आना भाई साहब, एकदम फुल आयरन मैन वाली स्पीड में लिखना, एकदम लाइट की स्पीड में, ये तो फटाफट फटाफट लिखना आपको पूरा पेपर, ठीक है। चलिए टाइप्स ऑफ money की बात करते हैं। money कितने तरह के होते हैं, जिसमें पहला है दोस्तों एनिमल money. एनिमल money की यानी कि क्या सर, मतलब देखो कुछ जमाने में ना अगर आपको एक लीटर दूध चाहिए, अच्छा बदले में ना मुझे आपकी एक गोट चाहिए, मुझे बदले में आपकी एक मुर्गी चाहिए, बदले में मेरे को आपका ये पैरट है ना, मेरे को आपका ये चाहिए। आपने बदले में क्या किया, मैंने आपसे गुड्स खरीदे, मैंने आपको पैसे जैसा ही कुछ ये लोग ने बना के रखा था कि हाँ अब पैसे लाने हैं, तो उनके दिमाग में जो किंग है उसके दिमाग में इमीडिएटली तो आया नहीं होगा ना कि एक कॉइन जैसा बनाएंगे, कॉपर कॉइन्स, हाँ वो मटेरियल को यूज़ करके हम कॉइन बनाएंगे, नहीं। जब इसका स्टार्ट हुआ था money के एक कंसेप्ट का एक मतलब स्टार्ट कह सकते हो आप, इवोल्यूशन जब इसका स्टार्ट हुआ तो सबसे पहले आया दोस्तों एनिमल money. मतलब एक एनिमल होता था ना, हम उसको ना money मान के एक्सचेंज करते थे। ये पॉइंट में आपको ये लिखना है। सेकंड है दोस्तों कमोडिटी money, मतलब कि दोस्तों आपके पास ना कुछ सामान है, बस कुछ सामान है, बदले में आपको दूसरा सामान खरीद रहे हो। सर कैसे, देखिए जैसे कि आपके पास ना एनिमल स्किन है, आपने ना एनिमल, आपके पास क्या चाहिए आपको बताओ, आपको बाइक चाहिए, अच्छा आप गए बाइक वाले के पास, उसको आप गए बोले ये देख ये पत्थर देख रहा है, पत्थर बहुत रेयर है, हमारे पूरे राज्य में सिर्फ किसी दो तीन लोग के पास ही है। वो भाई साहब बाइक वाला क्या बात कर रहा है, या प्लीज मुझे दे दे, ठीक है तो ये रेयर स्टोन पकड़, मुझे तेरी बाइक दे दे। अब यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, आपने ना कुछ कमोडिटी, कमोडिटी यानी कि कुछ गुड्स, कुछ सामान आपके पास है, आपने बदले में उसे एक्सचेंज किया दोस्तों, तो ये money का ये एक और टाइप है जिसे कहते हैं दोस्तों कमोडिटी money. तीसरा है दोस्तों मेटालिक money. आप समझ सकते हैं मेटालिक मतलब कि क्या, कोई इंस्ट्रूमेंट है, कोई ऑर्नामेंट है। ऑर्नामेंट यानी कि जैसे कोई सर्कल टाइप्स हो गया, कोई गोल्ड हो गया, गोल्ड के इसमें कुछ है, उसके बाद सिल्वर के इसमें, उसके बाद कॉपर के इसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट है, है ना। आप गए एक प्लेट लेके गए, वो गोल्ड की प्लेट थी, आप गए मुझे एक कार चाहिए आपकी, आपने ना उसको गोल्ड प्लेट दे दी, उसने आपको कार दे दिया। अब यहाँ पे आपने ना दोस्तों कुछ अच्छा मटेरियल यूज किया है, जो मेटालिक मटेरियल है बहुत महंगा यार, आपने गोल्ड का दिया है वो भी, तो दोस्तों उसे कहते हैं मेटालिक money. चलिए चौथे पे मेटालिक कॉइन्स। कॉइन समझते ना, कॉइन, हाँ बस ये उसकी बात कर रहा है। और दोस्तों देखिए जैसे हमारे राहुल सर है, इनको ना अपने कॉइन्स बनाने थे मेटालिक, तो इनने एक सर्कल बनाया, उसमें लिख दिया जे आर। अब ये जो जे आर है दोस्तों ये एक सील है। ये जे आर क्या इंडिकेट करता है कि ये जे आर सर हमारे राहुल सर का चैनल है। तो वैसे ये जे आर क्या इंडिकेट कर रहा है, ये एक जे आर कॉइन है जो सिर्फ और सिर्फ जो इसका रूलर है ना, मतलब यहाँ पे रूलर कौन है, राहुल सर। सिर्फ ये ही लोगों, अगर किसी इनको राहुल सर को पेमेंट करना है तो उन्हें ना जे आर कॉइन्स में पेमेंट करनी होगी। तो ये हो गया दोस्तों मेटालिक कॉइन्स। अब दोस्तों लेकिन मेटालिक कॉइन्स के भी दो टाइप है, जिसमें पहले स्टैंडर्ड और फुल बॉडीड कॉइन्स और सेकंड है दोस्तों टोकन कॉइन्स। अब देखो स्टैंडर्ड कॉइन्स यानी कि दोस्तों के ऐसे कॉइन्स जिसका फेस वैल्यू इक्वल करता है उसके इंट्रिंसिक वैल्यू पे। बच्चा कह रहा सर इसका मतलब नहीं समझा, मतलब देखो एक कॉइन है, एक कॉइन है, कॉइन कैसा होता है, सर्कल होता है ना, एक कॉइन है उसमें लिखा गया सौ रुपये, सौ रुपये, तो बस ये मान लिया है इसकी वैल्यू सिर्फ सौ रुपये ही है।
इसे कहते हैं इंट्रिंसिक कॉइन। ठीक है सर, कुछ हार्ड था क्या? नहीं। अब इंट्रिंसिक कॉइन ये जो है ना दोस्तों, ये फुल बॉडीड कॉइन्स, इस पे ना बड़ी बड़ी डिनोमिनेशंस होती है, छोटी डिनोमिनेशंस नहीं होती। अब आप कह रहे होंगे ना सर छोटी डिनोमिनेशंस के लिए क्या होता है? छोटे डिनोमिनेशन के लिए होता है दोस्तों टोकन कॉइन्स। टोकन कॉइन्स इनकी जो मटेरियल होती है काफी चीप होती है। अब चीप मटेरियल है, आपको क्या लगता है ये हजार हजार रुपए की तो नहीं होगी, सौ रुपए का तो इसका वैल्यू नहीं होगा, इसका वैल्यू कितने का होगा? एक रुपए का, दो दो रुपए का। अबे क्यों? क्योंकि यार दोस्तों ये तो एक बहुत ही चीप मटेरियल की है ना, बस वही, इसलिए इसको कहते हैं टोकन कॉइन्स। चलिए अब नेक्स्ट पे चलते ना, मजा आ रहा है कि नहीं? टाइप्स ऑफ money क्या है, ये कितना आसान है। अब ये तो तुम मुझे खुद बताओगे, ये तो तुम मुझे खुद बताओगे। पहला है दोस्तों पेपर money. अरे हमारे गांधी बापू बने रहते ना, हाँ, ये कौन इशू करता है? ये हमारे आरबीआई इशू करती है, जो कि सेंट्रल बैंक होती है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ही सेंट्रल बैंक कहते हैं। और हमारे पूरे नेशन में, हमारे पूरी इंडिया में जितने भी जो नोट्स है आपके पास, पैसे, नोट, नोट वाली या नोट वाली कह रहा हूँ, पाँच रुपए की, पाँच रुपए का नोट, दस रुपए का नोट, बीस रुपए का नोट, पाँच सौ, दो हजार, तो ये जो नोट्स, ये इशू कौन करता है, इसकी सप्लाई कौन करता है? इसकी सप्लाई करता है दोस्तों आरबीआई, जिसे कहते हैं सेंट्रल बैंक। और आरबीआई का फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। लेकिन दोस्तों हमारे नेशन में ना जो कॉइन्स होते हैं, एक रुपए की कॉइन, दो रुपए की कॉइन और एक रुपए का नोट आता था, देखो याद करो, ये पता है कौन इशू करता है? ये करता है इशू हमारे गवर्नमेंट। क्लियर? पेपर money समझ रहे हो ना, पेपर money जो असली का पैसा होता है भाई, जो अपन यूज कर रहे हैं आज की डेट में। अब बैंक money और क्रेडिट money, देखो यार ऑब्वियस सी बात है, अब इतने बड़े हो गए हो, बैंक में अगर तुम्हारे कुछ पैसा है तुम जाके डिपॉजिट करते हो, उसे कहते हैं बैंक money. आपने ना दोस्तों बैंक से ना थोड़ी सी लोन ले ली, आपने दोस्तों थोड़ा सा ओवरड्राफ्ट वाली फैसिलिटी ले ली, तो उसे कहते हैं दोस्तों क्रेडिट money. ये समझाने की जरूरत नहीं ना यार। पता चला सर कह रहा सर एक डाउट है, ये बैंक money क्या होता है? मैं आके मारूंगा, आपकी पिटाई करूंगा एकदम। यार बैंक money मतलब कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा, उसको बैंक money कहते हैं ना, है ना, ये तो नहीं समझाना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों देखिए प्लास्टिक money. प्लास्टिक money बच्चा कह रहा सर ये वो क्या, मेरा भाई एक छोटा सा वो ना बिजनेस वाला गेम खेलता है। अरे नहीं भाई, वो नकली वाले पैसे नहीं, प्लास्टिक money यानी कि वो डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया। देखो डेबिट कार्ड कैसे होता है, आप गए मशीन में, आपने स्वाइप किया, अब वो जो स्वाइप करते हो, अब जो मटेरियल होता है वो प्लास्टिक का होता है, है ना। आपने स्वाइप किया, अब कितना अमाउंट चाहिए आपने डाला और उतने पैसे आ गए, तो बस ये वही दोस्तों, उसको कहते हैं प्लास्टिक money. हाँ लिटरली इतना आसान आंसर है, ये कोई भी बच्चा गलत करके नहीं आएगा, मैं पहले बता रहा हूँ। चलिए इलेक्ट्रॉनिक money, इलेक्ट्रॉनिक money आपको पता है यार, इलेक्ट्रॉनिक यानी कि डिजिटल इंडिया की तरफ हम बढ़ रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक money में इंटरनेट का बहुत बड़ा रोल प्ले होता है, आपको भी पता है, इलेक्ट्रॉनिक चीजों में तो लगती है। उसके साथ देखिए दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक money यानी कि एक ऐसा money जिसमें आप money का ट्रांसफर करते हो, किसके थ्रू? मोबाइल के थ्रू, पीसी के थ्रू या टैबलेट, जो भी आपकी इच्छा, उससे आप ट्रांसफर करते हो, किसमें? इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट में। इसे कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक money. <laughs> हाँ सर ये तो क्या है सर, बच्चे वाली खेल है, ये तो हम अब इतने टाइम से करते आए। यहाँ पे एग्जाम्पल क्या आएगा दोस्तों, जी पे, गूगल पे, फोन पे, जो भी है, पेटीएम वगैरह, क्या है वो इलेक्ट्रॉनिक money का ट्रांसफर है ना, वो इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट है वो, है ना, एकदम क्लियर। कुछ था इसमें तो टाइप्स ऑफ money और डिफिकल्टीज इन बार्टर सिस्टम, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। उसके साथ ये यहाँ पे हम फिनिश करेंगे इस टॉपिक को, क्वालिटीज ऑफ money, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकता है।
तीनों क्वेश्चन आज के पूरे इंपॉर्टेंट है। देखो मैं ये आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ ये आसान है, कोई बच्चा इसे मिस नहीं करेगा। हार्ड लग रहा है क्या यार? यार ये तो बेसिक है, हमने लेसन नंबर वन में इससे हार्ड कंसेप्ट को सीखा, अब ये तो इतना ईजी कंसेप्ट है कि मुझे भी नहीं समझ रहा मैं आपको इसमें समझाऊँ कैसे। अरे यार क्योंकि ये तो हम वर्ड रीड करते हैं तभी हमारे दिमाग में आ जाता है, तो समझाना थोड़ा सा आसान होता है, ठीक है। बाकी वैसे टेंशन ना लो, कोई डाउट है तो कमेंट्स में लिख सकते हो, ऐसा बुरा मत मानो। चलिए क्वालिटीज ऑफ money. अब दोस्तों एक money कैसा होता है, आपने हमारा पैसे देखे हैं ना, आज पापा के पास जाना, पापा सौ रुपए का नोट दो ना प्लीज, ठीक है, वो लेना और देखना, आज उसको स्टडी करना। कैसे स्टडी करोगे आओ जानते हैं। जनरल एक्सेप्टेबिलिटी मतलब यानी कि दोस्तों आपका जो money है ना हमारे देश में, वो पूरी दुनिया पूरी दुनिया में नहीं, वो आपके पूरे नेशन में चलना चाहिए। मतलब कि समझिए, अब हमारा इंडिया है दोस्तों, आप मुंबई में रहते हो, मैं मुंबई में रहता हूँ, मुंबई का सौ रुपये का नोट क्या राजस्थान वाले बच्चे के सौ रुपये नोट से अलग है? क्या गुजरात वाले सौ रुपये के नोट से अलग है? क्या जो साउथ में रहते हैं लोग, केरल या फिर कर्नाटका या फिर बेंगलुरु, वहाँ के लोगों के सौ रुपये से अलग है क्या? नहीं ना, सबका सौ रुपये एक ही चलता है ना इन इंडिया में, इंडिया की बात कर रहे हैं तो क्या general acceptability in your country, first point, एक money वैसा होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों देखिए डिविजिबिलिटी, मतलब कि दोस्तों आपके पास जब money है, अब जो नोट है वो सौ रुपये का भी हमारे नेशन में, पाँच सौ का भी है, दो हज़ार का भी है, लेकिन दोस्तों अगर कोई स्मॉलर ट्रांजैक्शन है तो उसके लिए भी हमारे नेशन में नोट है, जैसे कि दस रुपये का भी है, बीस रुपये का भी है, पचास रुपये का भी है। तो वही डिविजिबिलिटी होनी चाहिए, सिर्फ स्मॉलर ट्रांजैक्शन है ना उसमें भी नोट का उपयोग होना चाहिए। बस ये यहाँ पे ये पॉइंट लिखना है आपको। ड्यूरेबिलिटी, ऐसा नहीं है दोस्तों आपका जो कॉइन है ना ऐसा है कि मतलब किसी ने ऐसा भी किया ना पूरा पेपर फट गया, वो मतलब जो आपका नोट है पूरा पेपर फट गया। एक अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, ड्यूरेबल होना चाहिए, चलना चाहिए काफी समय तक, ऐसा एक्सपेक्टेशन रखें। देखिए ना आप ही बताओ, अपने जो मम्मी आपको पता है सेविंग्स करती है मम्मी, है ना, मम्मी ने ना पापा के जेब से पाँच सौ रुपये निकाले, जेब में रखे और मम्मी ने छुपा के रख दिए, ठीक है। मम्मी एक साल तक उसको छुई नहीं, मम्मी को पता था यार कोई ना कोई तो ले लेगा, बच्चे से छुपा के रखती हूँ, वहां पे छुपा के रख दिया मम्मी ने, ठीक है। अब मम्मी गई एक साल बाद, मेरे पाँच सौ रुपये मम्मी ने खोला और देखा भाई पेपर तो मतलब जो नोट है वो तो भाई पड़े पड़े ही खराब हो गए, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ड्यूरेबल होना चाहिए, काफी लंबे समय तक चले, ऐसी क्वालिटी होनी चाहिए। रिकॉग्नाइजेबल मतलब देखो आपने मेरे को ना सौ रुपये दिए, आप मेरे पास सौ रुपये लेके आए, सौ रुपये, अरे भाई कहाँ से है ये, कहाँ के लाए हो आप, ये हमारे इंडिया में चलते हैं क्या? आप पता है क्या करोगे मुझे, यार कैसा आदमी है ये, इंडिया में रहता है, ये सौ रुपये को नहीं पहचान पा रहा, पूरे इंडिया वाले सब यही सौ रुपये तो यूज करते हैं, ये पागल आदमी है यार, इससे मुझे बात ही नहीं करना, मैं जा रहा हूँ। आप ऐसा करके जाओगे ना, क्या मतलब दोस्तों रिकॉग्नाइजेबल, यानी कि आपके नेशन में जो भी नोट्स घूम रहे ना सब पहचान वाले होने चाहिए, कोई आके ये नहीं बोलना चाहिए अरे ये दस रुपए ये कौन सा है यार, अपने इंडिया का है क्या, ऐसा कोई आके बात नहीं करना चाहिए। सबको पता है ना यार कि दस रुपए कैसे दिखते हैं, बीस रुपए कैसे दिखते हैं, कोई ऐसा बच्चा है क्या जिसको पता है कि सर दस रुपए पता नहीं कैसे दिखते, कोई तो नहीं होगा ना ऐसा भाई। तो बस वही। उसके बाद दोस्तों देखिए पोर्टेबिलिटी, पोर्टेबिलिटी यानी कि दोस्तों एक जगह से दूसरी जगह ले जाना।
मतलब कि एक नोट है आपके पास, वो इतना हैवी है कि उसको ना उठाने के लिए भी दस लोग लगेंगे, तो नोट ऐसा नहीं होना चाहिए। नोट एकदम जो money है वो एकदम हल्का होना चाहिए, एकदम लाइट वेट होना चाहिए, पोर्टेबिलिटी, सो that हम उसे एक जन से दूसरे जगह दूसरे इंसान को दे सके। होमोजीनियस, होमोजीनियटी मतलब कि क्या sir, same identical in feature. मतलब कि देखो एक पाँच सौ रुपये का नोट है, यहाँ पे मैंने सौ रुपये लिखे, हम बड़ी बात करेंगे दो हज़ार, चलो एक दो हज़ार रुपये का नोट है। अब नोट आपको पता ना ऐसा होता है, ऐसे शेप में होता है। अब समझो किसी दिन नोट ट्रायंगल के शेप में आने लग गया, मतलब हमारे देश में इंडिया में आधे लोग ट्रायंगल वाले नोट चला रहे हैं, आधे लोग ऐसे वाले चला रहे, तो कैसे काम चलेगा? नहीं ना, होमोजीन होना चाहिए, एक ही नेचर का होना चाहिए, एक ही फीचर होना चाहिए, एक ही शेप में होना चाहिए। ऐसा क्या लिखा है ये? स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी यानी कि दोस्तों आसान सा है, स्टेबिलिटी यानी कि जब कोई उसे इंसान यूज कर रहा है तो उसको पता होना चाहिए कि हाँ मैं ये नोट यूज कर रहा हूँ, स्टेबल है, हर कोई यूज कर सकता है, सभी को रिकॉग्नाइजेबल है, सबको पता है कि हाँ ये तो नोट है हमारे देश का, और हाँ ये जनरली एक्सेप्टेबल है सर, आपको यहाँ पेमेंट करनी है, ठीक है, आप वो नोट दे सकते हो, ये नोट ऐसा होना चाहिए। तो कुछ इस तरह की क्वालिटी होनी चाहिए एक money की। आसान था ना, पहली बार सुन रहे हो क्या यार, कितना आसान है ये, इसमें भी डिफिकल्टी आ रही है ना, नहीं आ रही है ना? हाँ, अगर किसी को आ रही है फिर तुम और मैं और पिटाई पिटाई सेशन चालू करेंगे फिर अपन। चलिए ठीक है, मस्ती कर रहा हूँ। अगर कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन आपको करना है, ठीक है, कमेंट में करना है। ये लेक्चर नंबर वन था, लेक्चर नंबर टू में हम मनी लेसन को भी बाय बाय कर देंगे। आसान सा है यार, फ्री के मार्क्स से ग्रैब करो। आज जो हमने तीन आंसर पढ़े ना, तीन कंसेप्ट को पढ़े, तीन आंसर्स ही है, क्वेश्चन ही है, ये एग्जाम में बनेंगे। तीनों में से कोई एक आपको देखने को मिल सकता है और बाकी जो हम आगे लेक्चर में सीखेंगे उसमें से भी कोई एक आपको देखने को मिल सकता है। तो मैं इसके लिए कह रहा हूँ फ्री के मार्क्स से आपको ग्रैब करना है, ठीक है। तो चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा और नेक्स्ट लेक्चर आने से पहले आपके तीन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको एकदम अच्छे से आ जाने चाहिए, कर लोगे ना? चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं।